आज हम सीखेंगे घातांक की नियम गणित एवं विज्ञान में अक्सर हमें घातांकों पर विबन्य संक्रियाय करना अवश्यक हो जाता है इन संक्रियाओं का सही परिणाम प्राप्त करने के लिए हमें घातांकों की नियमों को समझना अवश्यक है पिछली कक्षा में हमने 0 तर पूर्णांक यानि non-zero integer A और B तथा पूर्णा संख्याओं यानि whole numbers M और N के लिए निम्नलिकित नियम सीखे जरा सोचिए क्या यह नियम उन संख्याओं के लिए भी लागू होगा जिनका घातांक एक पूर्णांक यानि integer हो और आधार एक परिमेए संख्या हो सोचिए सोचिए चलिए पता करे चलिए हम A के उपर घात M गुणा A के उपर घात N बराबर A के उपर घात M धन N इस नियम की बात करते हैं मान लिजिए हम A का मान कोई परिमेए संख्या जैसे साथ लेते हैं M का मान पूर्णांक रिण 2 और N का मान पूर्णांक रिण 3 लेते हैं तो बायापक्ष बन जाएगा साथ के उपर घात रिण दो गुणा साथ के उपर घात रिण तीन और दायापक्ष बन जाएगा साथ के उपर घात रिण दो धन रिण तीन बराबर साथ के उपर घात रिण पांच चलिए पता करते हैं कि दोनों पक्षों का मान बराबर है या हम 7 के उपर घात रिण 2 को 1 बटे 7 के उपर घात 2 यानिके 1 बटे 7 गुणा 7 लिख सकते हैं, इसी तरह 7 के उपर घात रिण 3 को 1 बटे 7 गुणा 7 गुणा 7 लिख सकते हैं, इन दोनों संख्याओं के गुणन को हम 1 बटे 7 गुणा 7 गुणा 7 गुणा 7 गुणा 7 इस प्रकार व पर हम साथ के उपर घात पांच लिख सकते हैं जिससे हमें संख्या प्राप्त होगी एक बटे साथ के उपर घात पांच इसी को हम साथ के उपर घात रिण पांच लिख सकते हैं अब जैसा कि आप देख सकते हैं यहां दोनों पक्षों का मान समान आ रहा है अर्थात यह नियम पूर्णांग घातांकों के लिए भी सत्य है इस तरह से हम कह सकते हैं कि A के उपर घात M गुणा A के उपर घात N बराबर A के उपर घात M धन N यहां नियम उन संख्याओं के लिए भी लागू होगा जिनका आधार परिमेय संख्या हो और घात एक पूर्णांग हो यानि के किसी भी परिमेय संख्या A और पूर्णांग M और N के लिए A के उपर घात M गुणा A के उपर घात N बराबर A के उपर घात M धन N होता है अब चलिए A के उपर घात M विभाजत A के उपर घात N बराबर A के उपर घात M रिण N की बात करें यहां अगर हम A बराबर 7 M बराबर रिण 2 और N बराबर रिण 3 लेते हैं तो हमें प्राप्थ होगा 7 के उपर घात रिण 2 विभाजत 7 के उपर घात रिण 3 बराबर 7 के उपर घात रिण 2 रिण 3 चलिए ग्याद करें कि यहां भी बायापक्ष और दायापक्ष बराबर है या नहीं इसके लिए हम दोनों पक्षों को सरल करेंगे और प्राप्थ परिणामों की तुलना करेंगे दायपक्ष को सरल करने पर हमें प्राप्थ होगा क्या आप बता सकते हैं इस विभाजन को अब हम कैसे सरल करेंगे? सोचिए सोचिए चलिए पता करें क्या आपको याद है कि जब हम परिमेय संख्याओं का विभाजन करते हैं तो पहली संख्या को वैसा का वैसा रखते हैं फिर विभाजन के चिन्न को गुणन के चिन्न से बदल देते हैं और दूसरी संख्या का व्युतकरम यानि रेसिप्रोकल लेते हैं यहां एक बिटे साथ के उपर घात तीन का व्युत्क्रम होगा साथ के उपर घात तीन इससे हमें प्राप्त होगा साथ के उपर घात रिण दो विभाजित साथ के उपर घात रिण तीन बराबर एक बिटे साथ के उपर घात दो गुणा साथ के उपर घात तीन चुकि साथ के उपर घात दो बराबर साथ गुणा साथ और साथ के उपर घात तीन बराबर साथ गुणा साथ गुणा साथ है इसलिए हम हर से दो साथ और अंच से दो साथ काट लेंगे इससे हमें परिणाम प्राप्थों का साथ के उपर घात एक, जो कि दाय पक्ष के बराबर है। यहाँ भी यहाँ सत्यापित होता है कि परिमेश संख्या A और पूर्णांक M और N के लिए A के उपर घात M विभाजित A के उपर घात N बराबर A के उपर घात M रुण N यहाँ नियम सत्य है। अब चलिए A के उपरगात M के उपरगात N बराबर A के उपरगात M गुणा N इस नियम की बात करें मान लीजे हम A बराबर 1 बटे 2 लेते हैं, M बराबर रिंद 1 लेते हैं और N बराबर 2 लेते हैं नियम के अंतरगत हम लिख सकते हैं एक बटे दो के उपरगात रिण एक के उपरगात दो बराबर एक बटे दो के उपरगात रिण एक गुणा दो चलिए यहाँ भी दोनों पक्षों को सरल गरें बाय पक्ष को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं एक बटे दो के उपरगात रिण एक का अर्थ है, एक बटे दो का व्युत्क्रम जो है दो, इसलिए हम लिख सकते हैं, एक बटे दो के उपरगात रिण एक के उपरगात दो बराबर दो गुणा दो बराबर चार, अब दाय पक्ष को सरल करें, चुकि दोनों पक्ष बराबर ह इसलिए यह सत्यापित होता है कि परिमेए संख्या A और पूर्णांक M और N के लिए A के उपर घात M के उपर घात N बराबर A के उपर घात M गुणा N है इसी तरह आप बच्चे नियमों की जाज कर सकते हैं जाज करने पर आप पाएंगे कि सभी नियम उन संख्याओं के लिए भी सत्य है जिनके आधार परिमेए संख्या है और घात पूर्णांक है इन सभी नियमों की जानकारी से हम घातांकों से संबंदित उधारणों को आसानी से हल कर सकते हैं तो हम कह सकते हैं कि परीमे संख्या AB और पूर्णांग MN के लिए A की उपर खात M गुणा A की उपर खात N बराएबर A की उपर खात M धन N है A की उपरगात M विभाजत A की उपरगात N बराबर A की उपरगात M रिन N है A की उपरगात M की उपरगात N बराबर A की उपरगात M गुणा N है A की उपरगात M गुणा B की उपरगात M बराबर A गुणा B की उपरगात M है एक उपर घाच शून्य बराबर एक है आज हमने सीखे घातां के नियम अगली वीडियो में इनसे जुड़े कुछ उधारंड देखेंगे